MODI जी की सरकार अडानी को फायदा पहुंचाने में लगी हुई है। भारत का एक एक संसाधन अडानी को दिया जा रहा है। किस तरीके से इस देश की जनता को महंगी बिजली देने के लिए अडानी और MODI जी जिम्मेदार हैं। पच्चीस हजार करोड़ रुपए का मुनाफा अकेले एक खदान से अडानी को पहुंचाने के लिए MODI जी की सरकार ने और भारतीय जनता पार्टी ने रास्ता खोल दिया। आप कोयला उसी को, गैस उसी को, बिजली उसी को, पानी उसी को, सारा कुछ उसी को देते जा रहे हैं। देश के सारे संसाधन उसी के नाम पे नीलाम करते जा रहे हैं। तो नरेंद्र MODI जी के मित्र को क्या पूरा देश लूटने की खुली छूट है? तो आपने अडानी घोटाले का, अडानी जी घोटाले का पहला एपिसोड देखा, अडानी जी घोटाले का दूसरा एपिसोड देखा और आज अडानी जी घोटाले का तीसरा एपिसोड है। मैंने आपको बताया था कि किस तरह से राजस्थान सरकार को सस्ती बिजली देने के लिए जो कोयला की खदान मिली थी और यह कहा था सरकार ने कि आप अपना खुद से कोयला निकालिए, अपने पावर प्लांट में इस्तेमाल कीजिए और राजस्थान के लोगों के लिए सस्ती बिजली दीजिए। वो दो की दोनों कोयला खदानें अडानी को दे दी गई। अब ऐसा ही एक और मामला छत्तीसगढ़ का सामने आया है। छत्तीसगढ़ सरकार के पावर प्लांट के लिए कोयले की खदान दी जाती है छत्तीसगढ़ सरकार को और यह कहा जाता है कि इस कोयले की खदान से अपना कोयला निकालिए, सस्ते में आपको कोयला मिलेगा, वो कोयला अपने बिजली के पावर प्लांट में इस्तेमाल कीजिए, सस्ते में आप बिजली का उत्पादन करेंगे और जब सस्ते में कोयला मिलेगा, सस्ते में बिजली का उत्पादन होगा, तो सस्ते में आप छत्तीसगढ़ की जनता को बिजली दे पाएंगे। और ये कोयला की खदान कहां है? खुद छत्तीसगढ़ में, यानी कहीं दूर भी नहीं जाना है। राजस्थान की सरकार को तो कोयला खदान छत्तीसगढ़ में मिली थी, लेकिन ये छत्तीसगढ़ की सरकार को जो कोयला की खदान मिली है वो छत्तीसगढ़ में ही मिली है। और इन्होंने क्या खेल किया, पूरा खेल आप सुनेंगे तो आप चौंक जाएंगे, परेशान हो जाएंगे कि किस तरीके से MODI जी की सरकार अडानी को फायदा पहुंचाने में लगी हुई है, किस तरीके से भारत का एक एक संसाधन अडानी को दिया जा रहा है, किस तरीके से इस देश की जनता को महंगी बिजली देने के लिए अडानी और MODI जी जिम्मेदार हैं। इसको थोड़ा सा आपको समय निकाल के समझना पड़ेगा। आपको मालूम है 2014 में सुप्रीम कोर्ट के आदेश से सारे कोल ब्लॉक रद्द किए गए, जिसमें प्राइवेट कंपनियों को फायदा पहुंचाने की बात सामने आई थी और लाखों करोड़ रुपए का घोटाला सामने आया था।
और इसी तरह से एक खदान और, कोयला की एक खदान और रद्द की गई थी, कोयले का ब्लॉक रद्द किया गया था, वो था गारे पालेमा कोयला की खदान छत्तीसगढ़ की। गारे पालेमा कोयला खदान छत्तीसगढ़, वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की लिस्ट में भी आपको मिल जाएगा। वो जो लिस्ट है 214 ब्लॉक की, कोल ब्लॉक की, उसमें भी उसका नाम है। जैसे दो ब्लॉक का मैंने पहले दिखाया था, उसका भी नाम है। अब उस कोयला खदान को सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया और कहा कि भारत सरकार नए एक्ट बनाए, नए कानून बनाए, इसके हिसाब से आवंटन किया जाए। भारत सरकार ने 2015 में एक्ट भी बना दिया। भारत सरकार के एक्ट में साफ तौर पे लिखा हुआ है कि 74% पीएसयू की, यानी कि सरकार की, जिसको आवंटित होगी खदान उसकी भागीदारी होगी, मालिकाना हक राज्य सरकार का होगा, और 26% तक प्राइवेट कंपनियों की भागीदारी हो सकती है। साफ तौर पे इस एक्ट में लिखा हुआ है, कहीं आपको जाने के लिए जरूरत नहीं है। नरेंद्र मोदी जी की सरकार का एक्ट 2015 का एक्ट, जो एक्ट सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अनुपालन करने के लिए बनाया गया था, इस एक्ट में लिखा हुआ है। 2017 में Chhattisgarh state power generation company limited, यानी कि सीएसपीजीसीएल, ये कंपनी है छत्तीसगढ़ सरकार की। 2017 में नवंबर में रमन सिंह जी की सरकार ने यह एग्रीमेंट किया अडानी से, और इस एग्रीमेंट में ऐसी ऐसी शर्तें लिखी हैं, आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे कि सुप्रीम कोर्ट और भारत सरकार के कानून का घोर उल्लंघन करते हुए, उसको कुचलते हुए यह एग्रीमेंट किया गया। इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है? इसमें यह लिखा हुआ है कि एक निश्चित मात्रा में अडानी से कोयला सीएसपीजीसीएल को लेना पड़ेगा, यानी छत्तीसगढ़ सरकार के पावर प्लांट को अडानी से एक निश्चित मात्रा में कोयला खरीदना पड़ेगा, और अगर वो कोयला नहीं खरीदा छत्तीसगढ़ सरकार ने तो अडानी को पेनाल्टी दी जाएगी। ये इसमें लिखा हुआ है। मतलब आपकी कोयला खदान, आप अपनी ही कोयला खदान से कोयला खरीदेंगे, और अगर आप कोयला खरीदने में आपसे कोई कमी रह गई तो आप अडानी जी को, नरेंद्र मोदी जी के मित्र को पेनाल्टी देंगे। यह रमन सिंह जी का समझौता है बीजेपी सरकार का 2017 का।
इसके अलावा क्या लिखा हुआ है इसमें? हंड्रेड परसेंट ट्रांसफर, सौ प्रतिशत। ये अडानी का पेपर है, इसको आप देख सकते हैं, इसमें साफ तौर पे लिखा हुआ है AEL may form hundred percent owned special purpose vehicle to act as MDO and sign the CMSA with CSPGCL। सौ प्रतिशत ये माइंस, ये खदान सुप्रीम कोर्ट के कानून और भारत सरकार के कानून को किनारे रखते हुए ये खदान अडानी को दे दी गई। अब इससे अंतिम जो सच है इसका वो जानना जरूरी है। छत्तीसगढ़ में कोल इंडिया की भी कोयला खदान है, सीआईएल कोल इंडिया लिमिटेड की कोयला खदान भी है, और छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ की सरकार की खदान जो अडानी को दे दी गई वो खदान भी है। अब आप सोचिए मजेदार बात, जो जी थर्टीन का कोयला है वो कोल इंडिया लिमिटेड दे रहा है आठ सौ सत्ताईस रुपए टन। ध्यान से फिगर सुनिएगा, आठ सौ सत्ताईस रुपए टन कोल इंडिया छत्तीसगढ़ सरकार को कोयला दे रहा है, और जो अडानी कोयला दे रहा है वो दे रहा है बारह सौ उनहत्तर रुपए टन, यानी करीब करीब साढ़े चार सौ रुपए एक टन में महंगे दाम से कोयला दिया जा रहा है। और ये कितना कोयला निकालना है अडानी को आपको मालूम है? दो सौ बत्तीस मिलियन टन कोयला निकालना है। मतलब आज अगर ये साढ़े चार सौ का मुनाफा ले रहे हैं, आगे चलकर ये पांच सौ भी हो सकता है, हजार भी हो सकता है, पंद्रह सौ रुपए भी हो सकता है, दो हजार भी हो सकता है। जब सारी कोयला की खदानें इनके हवाले हो जाएंगी, और आपको जान के हैरानी होगी कि जितने भी ये एमडीओ पूरे देश में हुए हैं उसमें से अकेले छप्पन प्रतिशत कोयला अडानी के नाम कर दिया गया। तो अगर इसी कॉन्ट्रैक्ट को आगे बढ़ता हुआ मान लिया जाए और दो सौ बत्तीस मिलियन टन की खरीदारी का जो छत्तीसगढ़ सरकार ने समझौता किया अडानी के साथ, इसी समझौते को मान लिया जाए तो करीब करीब इस पूरे खदान के कोयले निकालने में पच्चीस हजार करोड़ रुपए का मुनाफा अकेले एक खदान से अडानी को पहुंचाने के लिए मोदी जी की सरकार ने और भारतीय जनता पार्टी ने रास्ता खोल दिया। आप मुझे बताइए, आप कोयला उसी को, गैस उसी को, बिजली उसी को, पानी उसी को, सारा कुछ उसी को देते जा रहे हैं। देश के सारे संसाधन उसी के नाम पे नीलाम करते जा रहे हैं। जब सुप्रीम कोर्ट ने कोल का ब्लॉक रद्द कर दिया तो आखिर मुझे बताइए कि आपने कैसे 100% ये कोयले की खदान अडानी को दे दी? कैसे इसमें कॉन्ट्रैक्ट किया गया कि छत्तीसगढ़ की सरकार अपना ही कोयला लेगी और अगर नहीं ले पाएगी तो उसके लिए पेनल्टी देगी? कैसे इस, इसमें आप महंगा कोयला खरीद रहे हैं? जो कोल इंडिया का कोयला है वो 827 में मिल रहा है, जो अडानी का कोयला है वो बारह सौ उनहत्तर रुपए पर टन में मिल रहा है। ये आखिर हो क्या रहा है? अपने एक मित्र को फायदा पहुंचाने के लिए क्या क्या कर रहे हैं आप? और इतने बड़े घोटाले पर, इतनी बड़ी बात पर सुप्रीम कोर्ट और एक्ट को किनारे रखते हुए जो अडानी के साथ समझौता किया गया, इस पे कभी कोई सीबीआई नहीं गई, कभी कोई ईडी नहीं गया, कभी कोई इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नहीं गया, कभी कोई छापेमारी नहीं हुई। तो नरेंद्र मोदी जी के मित्र को क्या पूरा देश लूटने की खुली छूट है? पूरा देश आप लूटते रहेंगे इसी तरीके से? तो दो खदानों का पहले मैंने खुलासा किया, ये तीसरी खदान है जो सुप्रीम कोर्ट के आदेश और एक्ट के खिलाफ जाकर अडानी को दे दी गई है और इसके पूरे साक्ष्य और प्रमाण आपके सामने हैं।